नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं tally prime के अंदर आप किस तरीके से Payroll Voucher कैसे बना सकते हैं, इसका यूज किस लिए किया जाता है। तो दोस्तों अगर हम Payroll Voucher का यूज जानें तो ये बेसिक तरीके से किसी कंपनी में सैलरी को मैनेजमेंट करने के लिए यूज किया जाता है पेरोल का। जैसे मान लीजिए आपकी कंपनी बहुत बड़ी है, उसमें सारे एम्प्लॉय का सैलरी को मैनेजमेंट करना है। जैसे आपको पता होगा कि अगर कोई एम्प्लॉय वहाँ पे काम कर रहा है तो उसका पीएफ, अटेंडेंस और साथ में दोस्तों ओवर टाइम, ये सारे बहुत चीज़ें इंक्लूड रहते हैं। तो इन सब का एक मैनेजमेंट बनाना होता है और उसी हिसाब से सैलरी पे किया जाता है, तो उसी को बोलते हैं Payroll Voucher, जो कि इजी तरीके से आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना है tally prime के यहाँ पे जो इसका सॉफ्टवेयर है। उसके बाद दोस्तों इसको ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको एक नई कंपनी क्रिएट करना होगा। दोस्तों आपको कंपनी क्रिएट करने के लिए अपने कीबोर्ड से F3 press करिए। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है क्रिएट कंपनी पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप उस कंपनी का नाम बनाइए जिस भी कंपनी को आप जैसे बनाना चाहते हैं, यानी मैनेजमेंट करना चाहते हैं। तो बेसिक तरीके से दोस्तों इसका नाम रखते हैं Payroll Voucher. दोस्तों Payroll Voucher इसलिए रख रहे हैं कि समझने में आसानी होगा, तो यहाँ पे हम Payroll Voucher नाम से एक कंपनी यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों इंटर करना है, यहाँ पे मेलिंग नेम सेम रहेगा एंड एड्रेस आप डाल सकते हैं जो भी आपका एड्रेस है। एंड उसके बाद स्टेट, आप जो आपका स्टेट है, हमारा उत्तर प्रदेश है, तो हम दोस्तों उत्तर प्रदेश यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। एंड आपकी कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, पिन कोड वगैरह आपको डाल लेना है जो भी आपकी पिन नंबर है यानी जिप कोड नंबर है। उसके बाद दोस्तों आपको इंटर करते हुए आना है। और दोस्तों हम बार बार कहते हैं कि आपको tally prime के अंदर आपको कंट्रोल ए नहीं करना है, हमेशा इंटर करते हुए प्रेस करके आइए, क्योंकि इसके अंदर आपको जीएसटी का भी ऑप्शन आता है, यानी जो हमारे पास tally prime के कॉन्फ़िगरेशन ऑन करने का होता है। क्योंकि हमारे जो ओल्ड वर्जन है जैसे टैली ERP, उसके अंदर F11 से हम कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर वो सारे डिसेबल होते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इंटर प्रेस जैसे करते हैं लास्ट में, तो यहाँ पे जैसे एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको कंपनी क्रिएशन सक्सेसफुली का यहाँ पे ऑप्शन आएगा, जिसमें सारे फीचर्स को यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं। ये दोनों आपको हमेशा यस रहना है। उसके बाद दोस्तों आपको इंटर करते हुए आना है। यदि आपकी जीएसटी इसमें यस है तो उसको आप नो कर दीजिए, क्योंकि हमें जीएसटी का इसमें काम ही नहीं रहता है सैलरी पे के हिसाब से, तो यहाँ पे हम नो करते हैं। एंड दोस्तों इंटर करते हुए आना है और इसमें दोस्तों आपको पेरोल मेंटेन पेरोल इस पे आपको कर देना है वाई। जैसे वाई प्रेस करेंगे तो यहाँ पे लिखा है इनेबल पेरोल सैंडेटरी, इसका मतलब है कि कुछ भी आप एडिटिंग वगैरह करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। इसको भी वाई प्रेस करिए एंड इस तरीके से ऑप्शन आएगा, आपको कुछ नहीं करना है। इंटर करते हुए दोस्तों आपको इसको भी कर लेना है एक्सेप्ट। उसके बाद दोस्तों इतना एक्सेप्ट करने के बाद अब हम चलते हैं अपने स्टेप पे। आप जो आपको स्टेप बताएंगे सेम स्टेप आप वही करिएगा। अगर दोस्तों आप हमारे पेरोल वाउचर की वीडियो नहीं देखे हैं और टैली ERP 9 के अंदर, तो आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप उसको देखकर तो इसको इजी तरीके से आप समझ सकते हैं, क्योंकि tally prime में जो फंक्शन होता है थोड़ा से अलग रहता है, काम दोस्तों सेम रहता है। तो चलिए अब यहाँ पे हमें आना है गेटवे आप टैली में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आना है क्रिएट वाले ऑप्शन में। जैसे दोस्तों क्रिएट वाले ऑप्शन में आएंगे तो आपको नीचे देखिए दोस्तों यहाँ पे मिलेगा पेरोल मास्टर। आपको सबसे पहले दोस्तों क्या करना है कि यहाँ पे एक ग्रुप बनाना है, यानी एम्प्लॉय का ग्रुप बनाना है, जिसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे कि यहाँ पे एम्प्लॉय ग्रुप्स पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे दो ग्रुप्स बनाते हैं दोस्तों, पहला जो हमारा ग्रुप्स होगा वो होगा मैनेजर का, यानी जो हमारे पास मैनेजर होते हैं। उसके बाद दोस्तों जो हमारे पास दूसरा ग्रुप होगा वो होगा सेल्समैन का। तो चलिए यहाँ पे हम पहला बनाते हैं मैनेजर। तो आपको बहुत इजी स्टेप में बताना है, यहाँ पे आपको हड़बड़ी नहीं, इसको आपको बार बार प्रैक्टिस करना है। तो यहाँ पे हमने मैनेजर ले लिया, अंडर आपको प्राइमरी रखना है बस दोस्तों, इसको आपको कर देना है कंट्रोल ए यानी एक्सेप्ट। एंड यहाँ पे हमारे पास दो दूसरा होगा वो होगा सेल्समैन का। दोस्तों यहाँ पे हमारे पास जो दूसरा है सेल्समैन ले लेते हैं। अब यहाँ पे उसको भी सेम उसी तरीके से यहाँ पे प्राइमरी रखना है अंडर में एंड यहाँ पे आपको एक्सेप्ट कर लेना है। दोस्तों इतना करने के बाद अब हमें ज़रूरत है यूनिट्स की, क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा जिसके लिए हम बैक पहले आते हैं। अब दोस्तों यूनिट्स की आवश्यकता तब पड़ती है, यहाँ पे हम एम्प्लॉय अभी नहीं लास्ट में बनाएंगे एम्प्लॉय जो भी नेम वगैरह है। तो अब दोस्तों हम यूनिट्स का हमें तब यूज पड़ता है, जैसे मान लीजिए जो हमारे एम्प्लॉय काम कर रहे हैं तो ओवर टाइम करते हैं तो उनका एक यूनिट बनता है, जैसे HRS, यानी एक तरीके से घंटे के हिसाब से देना पड़ता है। तो यहाँ पे यूनिट यहाँ पे कंपलसरी आपको डालना है। तो हम क्या करते हैं HRS डाल देते हैं बस, यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बाकी इसको भी हम कर देते हैं एक्सेप्ट। दोस्तों इतना करने के बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पे फिर से पीछे आना है स्केप से और आपको जाना है अटेंडेंस प्रेडिक्शन टाइप। इसमें हमें जो भी एम्प्लॉयज का अटेंडेंस लगाना है उसके लिए हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे हम एक बनाएंगे, पहला जो होगा अब्सेंट, जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों इसका जो अंडर वगैरह प्राइमरी रहेगा एंड यहाँ पे अटेंडेंस टाइप आपको ध्यान देना है, यहाँ पे अटेंडेंस टाइप में रहेगा लिव विथ पे, यानी दोस्तों अगर कोई छुट्टी मारता है तो उसको पेमेंट नहीं प्रोवाइड किया जाएगा।
अब दोस्तों यहाँ पे इतना करने के बाद एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है कि एक और बनाना है ओवर टाइम का। जैसा कि आपको पता होगा कि एम्प्लॉय ओवर टाइम काम करते हैं, तो इसका भी दोस्तों यहाँ पे प्राइमरी रखना है। और दोस्तों यहाँ पे प्राइमरी रखने के बाद यहाँ पे अटेंडेंस टाइप में आपको ध्यान देना है, यहाँ पे रखना है प्रोडक्शन, क्योंकि वो जितना काम करेगा उसी हिसाब से उसकी मतलब पेमेंट दिया जाएगा। तो यहाँ पे हम प्रोडक्शन करते हैं और यहाँ पे HRS लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेते हैं। दोस्तों इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि सीधे आपको स्केप से पीछे आ जाना है और यहाँ पे आना है पे हेड्स में। पे हेड्स का मतलब है कि एक तरीके से कौन कौन से आपको पेमेंट का मेथड होता है, कौन कौन से आप मेन हेडिंग रखना चाहते हैं, जैसे बेसिक सैलरी हो गया, साथ में PF हो गया और भी बहुत चीज़ें हैं। तो ये सारे इसको एक्सेप्ट करने के लिए हम पे हेड में चलते हैं। तो इसमें दोस्तों आपका पहला जो होगा वो होगा पे हेड में बेसिक, यानी बेसिक सैलरी जो भी प्रोवाइड की जाती है तो हम बेसिक सैलरी रखते हैं। और दोस्तों पे हेड टाइप में यहाँ पे आपको रखना है अर्निंग फॉर एम्प्लॉय, क्योंकि ये एक तरीके से एम्प्लॉय की अर्निंग होती है, तो यहाँ पे रखना है। और यहाँ पे इनकम टैक्स में हमेशा दोस्तों यहाँ पे फिक्स रखना है, क्योंकि ये फिक्स यहाँ पे उनकी इनकम रखी जाती है। उसके बाद यहाँ पे अंडर में इनडायरेक्ट एक्सपेंस होगा, क्योंकि एक तरीके से अलग से हमारे खर्चे होते हैं, तो इसको दोस्तों इनडायरेक्ट एक्सपेंस रखना है। बाकी यहाँ पे जैसा है सेम वैसे रखते हुए इंटर करना है और आपको सीधे आना है दोस्तों यहाँ पे, यानी जो लिखा है एज यूजर डिफाइंड वैल्यू, यानी कैलकुलेशन टाइप में आपको दोस्तों इसमें रखना है ऑन अटेंडेंस, क्योंकि जो भी उसका मतलब अटेंडेंस होगा, यानी जो हमने लगाया था उसी हिसाब से इनको पेमेंट किया जाएगा। तो ऑन अटेंडेंस लेते हैं और यहाँ पे अटेंडेंस लिव विथ पे यहाँ पे not applicable करते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पे लिव विदाउट पे में हम अब्सेंट करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि हम जो पेमेंट करने वाले हैं वो है मंथली, तो यहाँ पे मंथली लेंगे। उसके बाद basic of calculation per day का यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान देना है, as per day calendar period से यहाँ पे ले लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों not applicable करना है एंड इसके बाद आपको कर लेना है एक्सेप्ट। तो दोस्तों ये हो गया हमारा पास्ट बेसिक जो प्रोवाइड करने वाले थे। अब एक और बनेगा ओवर टाइम का, सेम उसी तरीके से रहेगा जो हमने अभी जस्ट बनाया था, तो सेम वही सारे हम ओवर टाइम ले लेते हैं। एंड यहाँ पे आपको अर्निंग फॉर एम्प्लॉय लेना है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप फिक्स के जगह वेरिएबल लीजिए, क्योंकि ये अलग हमारे पास इनकम होती है। तो यहाँ पे हम जो इसका मतलब अंडर रहेगा ये इनडायरेक्ट रहेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, इंटर करते हुए आना सीधे कैलकुलेशन टाइप में। अब यहाँ पे कैलकुलेशन टाइप में आपको दोस्तों रखना ऑन प्रोडक्शन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ओवर टाइम लेना है एंड यहाँ पे आपको कर देना है not applicable and बस इतना करने के बाद एक्सेप्ट कर लेना है।
अब दोस्तों यहाँ पे हमारे पास अब लास्ट में बचता है पीएफ, यानी प्रोविजनल फंड जो होता है, जो आपको सैलरी से काटा जाता है। तो यहाँ पे हम पीएफ ले लेते हैं। पीएफ में आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे आपका जो पे हेड टाइप होता है डिडक्शन फ्रॉम एम्प्लॉय हमेशा लेना है दोस्तों, क्योंकि अलग से का पहले ही काट लिया जाता है पेमेंट, क्योंकि बाद में हमें मिलता है। अब इसका जो दोस्तों अंडर रहता है ये हमेशा करेंट लायबिलिटीज रहता है, क्योंकि एक तरीके से आपको पता होगा कि ये जब खर्चे होते हैं लेकिन वो तो आपके कंपनी के हिसाब से वो मैनेज कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम करेंट लायबिलिटीज रखते हैं। उसके बाद यहाँ पे इंटर करते हुए आना दोस्तों, कैलकुलेशन टाइप में यहाँ पे दोस्तों आपको रखना है एज कंप्यूट वैल्यू, यहाँ पे एज कंप्यूट वैल्यू रखना है एंड यहाँ पे not applicable करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जैसे आप इंटर करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑन करेंट अर्निंग टोटल यहाँ पे आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको 1 अप्रैल रखना है एंड इंटर करते हुए आना है। पूछ रहा है कि दोस्तों अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी मान लीजिए 10,000 से ज़्यादा है, मान लीजिए 10,000 है, तो यहाँ पे परसेंटेज हम देते हैं 0%, मान लीजिए 0% यहाँ पे हम लगाते हैं। लेकिन दोस्तों यदि आप जैसे इंटर करेंगे तो यहाँ पे ग्रेटर देन में आ जाएगा 10,000 फिर से। यदि किसी एम्प्लॉय का सैलरी 10,000 के ऊपर है तो यहाँ पे हम परसेंटेज देने वाले हैं 12%, यानी 12% पीएफ कटेगा। तो इतना करने के बाद दोस्तों आपको कर देना है एक्सेप्ट। अब दोस्तों एक्सेप्ट करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे सबसे पहले आपको सैलरी को डिफाइन करना होगा। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे दोस्तों पीछे आते हैं स्केप से और यहाँ पे हम क्या करते हैं सैलरी को डिफाइन करते हैं। तो सैलरी को दोस्तों डिफाइन करने के लिए tally prime में सबसे पहले आपको आ जाना है स्केप से पीछे और दोस्तों आपको सीधे आ जाना है अल्टर वाले ऑप्शन में एंड इंटर कर देना है। अब दोस्तों इसमें आप पेरोल मास्टर में जाएंगे तो आपको डिफाइन सैलरी का ऑप्शन आएगा, इसमें आपको कर देना है क्लिक। आप जैसे दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे सबसे पहले हमें डिफाइन करना है जो भी हमारे पास सैलरी है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले मैनेजर लेंगे और यहाँ पे आपको इफेक्टिव फॉर्म में यहाँ पे 1 अप्रैल रखना है, यानी 1 प्रेस कर कर जैसे इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सारे सेशन देना है। मान लीजिए बेसिक सैलरी आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे पूछ रहा है रेट, मान लीजिए जो भी बेसिक सैलरी मान लीजिए किसी मैनेजर का है 25,000 रुपये, जैसे एग्जाम्पल आपको बताते हैं, या मान लीजिए 50,000 रुपये हम रख देते हैं। यहाँ पे मान लीजिए हम 50,000 रुपये रखते हैं, इंटर करते हैं। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों ओवर टाइम अगर वो कर रहे हैं तो यहाँ पे ओवर टाइम कर लेते हैं और यहाँ पे ओवर टाइम का ले लेते हैं 300 रुपया पर घंटे के हिसाब से ले लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पीएफ जो होता है ये तो एक तरीके से हम by default as compute value के हिसाब से ले लिया रहता है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको कर देना एक्सेप्ट। जिस तरीके से हमने दोस्तों मैनेजर का बनाया था सेम उसी तरीके से सेल्समैन को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे भी 1 अप्रैल रखना है एंड इंटर करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे स्टार्ट ए जो दोस्तों दिया है यहाँ पे आपको प्रेस करना है। यहाँ पे जो आपका दिया है फ्रेश, यहाँ पे आपको बस ऐसे स्टार्ट फ्रेश पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों बेसिक सैलरी दे देते हैं। तो बेसिक सैलरी जो दोस्तों सेल्समैन होते हैं काम करने वाले उनकी कम रहती है, तो मान लीजिए यहाँ पे हम 25,000 रुपये देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ओवर टाइम दे देते हैं, यहाँ पे पर घंटे का 200 रुपये एंड यहाँ पे उसके बाद PF select कर कर बस इतना करने के बाद दोस्तों आपको कर लेना है एक्सेप्ट। अब दोस्तों ये सारा काम खत्म होने के बाद आपको दोस्तों सीधे यहाँ पे आ जाना है पीछे। उसके बाद दोस्तों आपको पीछे आने के बाद जो यहाँ पे आपको दिया है Payroll Voucher, इस पे दोस्तों आपको कर देना है क्लिक। इसमें दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको जाना है पेरोल ऑप्शन में, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं पेरोल यहाँ पे ऑप्शन दिया है। उसके बाद दोस्तों इसमें आपको इंटर करना है और सीधे आपको इंटर करते हुए दोस्तों आपको लास्ट में आना है जहाँ पे लिखा है नेम ऑफ क्लास। दोस्तों यहाँ पे नेम ऑफ क्लास में आपको डालना है सैलरी पे, जो कि हम यहाँ पे एक बनाते हैं सैलरी नाम से, तो यहाँ पे हम सैलरी पे नाम से बना लेते हैं। एंड दोस्तों इंटर करते हुए यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे आपको एंड ऑफ लिस्ट रखना है, यहाँ पे भी एंड ऑफ लिस्ट। यहाँ पे दोस्तों आपको कैश लेना है लेजर ऑफ नेम में एंड आपको बस एक्सेप्ट इसको कर देना है। दोस्तों इतना करने के बाद अब हमें दोस्तों एम्प्लॉय का नाम बनाना है, जिसके लिए स्केप से पीछे हम दोस्तों जाते हैं और सीधे अब जाते हैं क्रिएट वाले ऑप्शन में। अब यहाँ पे आपको आना है पेरोल मास्टर में और यहाँ पे हम दोस्तों एम्प्लॉय का नाम बनाते हैं, तो एम्प्लॉय पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास पहला एम्प्लॉय रहेगा शिवम नाम से दोस्तों। तो यहाँ पे हम पहला जो एम्प्लॉय होगा शिवम। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो इसका अंडर रहेगा यहाँ पे रखना है मैनेजर। दोस्तों वीडियो थोड़ा सी लॉन्ग हो रही है, लेकिन आपको प्रॉपर तरीके से देखना है, क्योंकि कितना भी फास्ट बनाएंगे तो टाइम तो दोस्तों लग सकता है, तो आपको ध्यान देना है। यहाँ पे मैनेजर लेते हैं एंड दोस्तों इंटर करते हुए आना है, डिफाइंड सैलरी को दोस्तों आपको यस रखना है। एंड इस तरीके से आपको दोस्तों जो लिखा है कॉपी फॉर्म एम्प्लॉय ग्रुप, इसको आपको बस इस तरीके से इंटर कर देना है। और आपका जो मैनेजर सेशन है तो मैनेजर वाला सेशन लेकर इंटर करते हुए इसको भी हम क्या कर लेते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे एम्प्लॉय का नंबर डाल देते हैं, जैसे 5066 ये मैनेजर का है, सॉरी दोस्तों यहाँ पे मैनेजर का ले लेते हैं। उसके बाद आपको दोस्तों इंटर करते हुए यहाँ पे इसको भी हम क्या कर लेते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों एक्सेप्ट करने के बाद जैसे हमने यहाँ पे मैनेजर का बनाया था उसी तरीके से सेम हम क्या करते हैं, एक तरीके से एक नेम बनाते हैं, जैसे मान लीजिए अमित नाम से हम बना लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो इसका अंडर रहेगा ये रहेगा सेल्समैन का। उसके बाद दोस्तों आपको डिफाइन सैलरी को यस कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे जो आपने लिया था ऑप्शन कॉपी फॉर्म एम्प्लॉय, इसको भी सेम उसी तरीके से यहाँ पे सेल्समैन कर कर आपको बस इंटर करते हुए इस तरीके से यहाँ पे एम्प्लॉय का नंबर डाल सकते हैं 5061, इस तरीके से हम डाल दिए। उसके बाद दोस्तों इतना करने के बाद दोस्तों आपको इसको भी कर लेना है एक्सेप्ट। अब दोस्तों इतना करने के बाद आपको चलिए अगला जो स्टेप है आपको बताते हैं। तो इसके लिए आपको सीधे आना जाना है गेटवे ऑफ टैली में स्केप से।
अब दोस्तों यहाँ पे गेटवे आप टैली में आने के बाद आपको आना है जो यहाँ पे वाउचर से ट्रांजेक्शन में, इस पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत लोग कंफ्यूज जाते हैं, बहुत ऑप्शन यहाँ पे दिए रहते हैं, लेकिन दोस्तों आपको जो ऑप्शन बताएंगे सेम उसी ऑप्शन को फॉलो करिएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आप वाउचर्स में आने के बाद सबसे पहले अदर्स वाउचर्स में आपको जाना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन नीचे पेरोल में दिया है। तो अब इसमें दोस्तों आपको ध्यान देना है कि जिस ऑप्शन को आपको बताएंगे उसी ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जो लिखा है यहाँ पे अटेंडेंस, इस पे दोस्तों आपको कर देना है इंटर। इंटर करने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले आपका जो अटेंडेंस है इसको बनाना है। तो सबसे पहले हम मैनेजर का बनाते हैं, तो मैनेजर पे हम क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे सबसे पहला जो है एब्सेंट, एब्सेंट हम देते हैं। मान लीजिए यदि कोई मैनेजर यहाँ पे एब्सेंट है, मान लीजिए 3 डेज रख लेते हैं, मान लीजिए यहाँ पे 3 डेज रख सकते हैं या 5 डेज, आपके ऊपर डिपेंड है, आप जितना डेज रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। तो मान लीजिए हम 5 डेज रख देते हैं, इंटर करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से हम शिवम मैनेजर वाला लेंगे और यहाँ पे हम लिखते हैं ओवर टाइम, यानी ओवर टाइम यानी 50 घंटे काम कर रहा है तो यहाँ पे ओवर टाइम रखते हैं। तो यहाँ पे हम 50 आवर्स ले लेते हैं, बस इंटर करते हैं दोस्तों। इसको हम क्या करते हैं दोस्तों, सेम उसी तरीके से यहाँ पे नीचे आना है अमित वाले पे। उसके बाद यहाँ पे आपको अमित पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे एब्सेंट लेंगे। मान लीजिए यदि 3 दिन कोई एब्सेंट है सेल्स में तो उसका उसी हिसाब से सैलरी डिफाइन किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे फिर से अमित को लेंगे और यहाँ पे ओवर टाइम इनका सेलेक्ट कर लेंगे और ओवर टाइम यहाँ पे 50 घंटे काम कर देते हैं। इतना करने के बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, इसको कर लेना है एक्सेप्ट। अब दोस्तों एक्सेप्ट करने के बाद आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है कि आपको फिर से अदर वाउचर्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको पेरोल पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों पेरोल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका वाउचर टाइप में आपको सैलरी पे रखना है। उसके बाद दोस्तों आपको जैसे सैलरी पे रखेंगे, अब यहाँ पे आपको सैलरी पे रखने के बाद आपको सबसे पहले मैनेजर वाले को सेलेक्ट करना है यानी शिवम वाले को। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, बस सीधे आपको ऑटो फिल पे क्लिक करना है, पेरोल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दोस्तों सैलरी को ले लेना है एंड यहाँ पे आपको डेट जो है फॉर्म 1 अप्रैल रहना चाहिए और यहाँ पे 2 की जगह आप 1 और 5 ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए 1 मई ले लेते हैं यहाँ पे जैसे डेट, इस तरीके से सेम आप डेट लेकर आप दोस्तों इंटर करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान देना है, यहीं पे बहुत लोग मिस्टेक करेंगे। तो यहाँ पे आपको दोस्तों जो सेलेक्ट करना है वो आपको यहाँ पे मैनेजर नाम को सेलेक्ट करना है। बहुत लोग ये जो नाम हमने बनाया था मैनेजर नाम से ये सेलेक्ट कर, लेकिन ऐसा नहीं करना है, आपको मैनेजर वाला नेम आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको एम्प्लॉय नेम सेलेक्ट करना है। बस आपको इंटर जैसे करेंगे तो ऑटोमेटिक दोस्तों देख सकते हैं सारा जो हमारे पास PF, over time और साथ में जो उनकी सैलरी थी सारा यहाँ पे प्रॉपर तरीके से आ गया है। अब दोस्तों सेम इसी तरीके से हम इसको कर लेते हैं एक्सेप्ट। अब सेम जैसे हमने अभी शिवम का बनाया था उसी तरीके से अमित को सिलेक्ट करेंगे। बस यहाँ पे फिर से ऑटो फिल पे जाएंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे दोस्तों पेरोल ऑटो फिल पे क्लिक करेंगे, सैलरी लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको डेट जो है यहाँ पे मान लीजिए हम रख देते हैं 1/6 और 2023। उसके बाद दोस्तों इंटर करना है। यहाँ पे भी अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना है, जैसे हमने मैनेजर लिया था उसी तरीके से आपको यहाँ पे सेल्समैन लेना है, ना कि आप अमित को ही ले लीजिए। यहाँ पे बहुत लोग गलती करते हैं। चलिए यहाँ पे इंटर करते हैं एम्प्लॉय नेम एंड आपको इंटर कर देना है। तो देख सकते हैं दोस्तों आपका प्रॉपर तरीके से आ गया है आपका जो भी यहाँ पे सारे ऑप्शन थे। तो इस तरीके से आप दोस्तों पेरोल वाउचर इजी तरीके से बना सकते हैं। अब दोस्तों इसको हम कर लेते हैं एक्सेप्ट। अगर दोस्तों आप इसका स्लिप देखना चाहते हैं तो आपको स्केप से सबसे पहले पीछे आना है और सीधे दोस्तों आपको जहां पे बताएंगे वहीं पे जाना है। बहुत लोग गलती करते हैं, सीधे जाते हैं डे बुक में, क्योंकि सबका अलग अलग ऑप्शन होता है। तो ये चीज़ दोस्तों आपको ध्यान देना है। तो चलिए आपको सबसे पहले दोस्तों हम क्या करते हैं कि आते हैं यहाँ पे जो हमारे पास गेटवे ऑफ टैली है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले डिस्प्ले मोड पे जाना है, डिस्प्ले मोड पे। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको देख सकते हैं पेरोल रिपोर्ट पे ध्यान से जाना है, जैसा कि नीचे आप देख सकते हैं पेरोल रिपोर्ट, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों पेरोल रिपोर्ट पे जाने के बाद स्टेटमेंट आप पेरोल आपको फाइंड करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पेरोल स्टेटमेंट यहाँ पे लिखा है, तो यहाँ पे हम चलिए इंटर करते हैं। अब दोस्तों इंटर करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपको जो भी सैलरी को डिफाइन करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों पेरोल स्लिप पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे दोस्तों आपको जो भी मतलब जिसका निकालना है आप यहाँ से निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें सिंगल निकालना है तो हम सिंगल निकाल सकते हैं और ग्रुप वाइज निकालना चाहते हैं तो ग्रुप वाइज निकाल सकते हैं। मान लीजिए हम क्या करते हैं कि यहाँ पे एक को अमित को सिलेक्ट करते हैं तो देखिए अमित का यहाँ पे प्रॉपर तरीके से दोस्तों निकल कर आ गया है। अगर हम दोस्तों स्केप से पीछे जाते हैं और मान लीजिए यहाँ पे हम शिवम का निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे इंटर करेंगे तो देखिए दोस्तों शिवम का प्रॉपर तरीके से निकल गया है। दोस्तों यदि आप इसका स्लिप निकालना चाहते हैं तो आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन है Ctrl+P दबाइए और यहाँ से आप प्रीव्यू पे क्लिक कर कर आप इजी तरीके से जो इसका स्लिप है आप निकाल सकते हैं। जैसा कि दोस्तों हम जूम करके आपको दिखा देते हैं। तो ये दोस्तों प्रॉपर तरीके से हमारा ये स्लिप बन गया है। तो आपको दोस्तों प्रॉपर तरीके से समझ में आ गया होगा कि कैसे हम बना सकते हैं। यदि दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम लगेगी तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं और दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thanks for watching.